हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। अगर आपको रेस्टोरेंट जैसा खाना घर पे बनाना हो, यानी कि कलर और टेस्ट वही चाहिए लेकिन हेल्दी वर्जन होना चाहिए, तो इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। आज मैं बनाने जा रही हूँ Mushroom Do Pyaza एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। अगर आप मेरी तरह बहुत ही हेल्दी खाना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर से देखिएगा। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही आएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम Mushroom लिए हैं। Mushroom को सबसे पहले हम बहुत अच्छे से पानी में वॉश कर लेंगे। ये देखिए Mushroom के ऊपर बहुत सारे जो है ना बालू और मिट्टी होते हैं, तो इसे निकालना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे इसे आप बहुत अच्छे से रगड़ रगड़ के निकाल लीजिए। टैप के नीचे ले जाके चार से पाँच पानी आप इसे वॉश कर लीजिए, ताकि इसके ऊपर थोड़े से भी मिट्टी और बालू ना रहे। अगर गलती से थोड़े से भी मिट्टी या बालू रह गए तो टेस्ट जो है ना एकदम से किरकिरा हो जाएगा। इसीलिए बहुत अच्छे से इस तरीके से आपको इसे वॉश कर लेना है। तो ये लीजिए, मैंने सभी को बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है, यानी कि दो टमाटर, एक शिमला मिर्च और एक प्याज भी लेना है। सभी को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद जो है ना Mushroom की हम कटिंग करेंगे। ये बहुत ही छोटे वाले Mushroom है, इसीलिए मैं इसे दो भाग में ही कट कर रही हूँ। अगर आपके पास बड़े वाले हो तो आप चार भाग या तीन भाग भी कट कर सकते हैं, या छोटे-छोटे पीसेस में भी आप इसे कट कर सकते हैं। अब प्याज को जो है ना हम डाइस कर लेंगे, यानी कि छोटे-छोटे पीसेस में नहीं कट करना है। इस तरीके से एक प्याज में आपको आठ भाग लगा लेना है, यानी कि डाइस शेप में इसे कट कर लीजिए। उसके बाद टमाटर की भी हम इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे। साथ ही शिमला मिर्च के भी इसी तरीके से हम कटिंग कर लेंगे। शिमला मिर्च और टमाटर की क्वांटिटी या प्याज की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आपको प्याज ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा ले सकते हैं, टमाटर कम पसंद हो तो कम भी ले सकते हैं, या शिमला मिर्च नहीं रखना हो तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। जितना आपको क्वांटिटी रखना हो उतना ही आप रख सकते हैं। ये देखिए सभी की कटिंग हो चुकी है। साथ ही शिमला मिर्च की भी कटिंग हम कर लेंगे। बहुत ही अच्छी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए मेरे घर में जो है ना सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आती है। टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही आएगा, साथ ही कलर भी गारंटी के साथ बोल रही हूँ वैसा ही आएगा। लेकिन बहुत ही हेल्दी तरीके से इसे आज हम बनाने वाले हैं। बहुत ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, इसीलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ पे शिमला मिर्च की भी कटिंग हो चुकी है। इसी तरीके से शिमला मिर्च को भी आपको कट कर लेना है। इन सभी को हम हटा के साइड में रख लेते हैं। अब चलिए एक बहुत ही बढ़िया सा मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ कप दही लिया है। ये बहुत ही गाढ़ा सा दही है। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन और साथ ही इसमें हम डालेंगे डेढ़ टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक पाउच ये जो मीट मसाला आता है ना फ्रेंड्स, उसे आप इसमें डाल दीजिएगा। इसमें जो है ना सारे मसालों का मिश्रण होता है, इसीलिए टेस्ट बहुत ही अच्छा सा आता है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा।
साथ ही एक टीस्पून आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। एक टीस्पून आप इसमें हल्दी पाउडर डाल दीजिए। एक टीस्पून आप इसमें धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून आपको इसमें जीरा पाउडर डालना है। दो चम्मच के आसपास आपको इसमें ऑयल डालना है। कोई सा भी ऑयल डाल सकते हैं, जो भी आप खाते हैं उसे डाल दीजिए। हाफ़ टी स्पून आप इसमें गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए। उसके बाद बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर लीजिए। ये लीजिए, बहुत अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। इतना ही गाढ़ा होना चाहिए, इसीलिए जो है ना दही जो है ना बहुत ही गाढ़ा लीजिएगा ताकि टेस्ट जो है ना एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही आए। अब जो हमने Mushroom को कट करके रखा था, साथ ही शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर को भी इसमें डाल दीजिए। उसके बाद बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है और यहाँ पे जो है ना हाथों का इस्तेमाल कीजिएगा, हाथ से ही बहुत बढ़िया से आपको इसे मिक्स कर लेना है। यहाँ पे जो है ना मेरा बर्तन थोड़ा छोटा पड़ गया था, इसीलिए कोशिश करें आप बड़ा सा बर्तन लेने का, ताकि बहुत अच्छे से जो है ना आप इसे मिक्स कर पाए। थोड़ी सी मुझे परेशानी आ रही थी, लेकिन मैंने इसे मिक्स कर लिया था। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये जो प्याज है ना इसके लेयर्स आपको निकाल देने हैं। बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। तब तक हम एक बहुत ही बढ़िया सा मसाला तैयार कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ग्राइंडिंग जार लिया है। इसमें मैं काट रही हूँ एक प्याज को, रफली कट करके आप इसमें डाल दीजिए। इस मसाले को आप पहले से भी तैयार करके रख सकते हैं। प्याज को रफली कट कर लेना है और एक ही प्याज लेना है। एक प्याज हमने मैरिनेशन वाले मसाले में भी डाल के रखा है। प्याज को रफली कट करके आप इसमें डाल दीजिए। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे 12 से 15 लहसुन की कली और एक इंच जितना मैंने अदरक लिया है। इसे आप यहीं पे डाल सकते हैं, लेकिन मैं जो है ना इसे बाद में डालूँगी। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, मैं इसे लंबे टुकड़ों में काट के बाद में डालूँगी। जो भी आपको पसंद हो उस तरीके से डाल सकते हैं। साथ ही दो टमाटर को रफली कट करके डाल दीजिए। उसके बाद बहुत ही अच्छे से इसे आप पीस लीजिए, यानी कि बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बना के हमें तैयार करना है। दरदरा वगैरह नहीं रखना है। अब इस मसाले को हम साइड में रखते हैं और एक पैन को गर्म कर लेते हैं। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच जितना ही ऑयल, जो भी ऑयल आप खाते हैं उसे ले सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दीजिए। उसके बाद जो हमने मैरिनेट करके Mushroom, टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज को रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे। बहुत बढ़िया से मसालों को भी निकाल के आप इसमें डाल दीजिए। अब हमें इसे बहुत अच्छे से भून लेना है। इसे आप तब तक भूनिए जब तक कि बहुत अच्छे से ये ड्राई ना हो जाए, यानी कि ऑयल जो है ना सेपरेट हो जाना चाहिए। और यहाँ पे फ्लेम को आप लो टू मीडियम रख सकते हैं। जब तक कि ये भून रही है तब तक हम ग्रेवी की भी तैयारी कर लेते हैं। साइड में इसे हम शिफ्ट कर लेते हैं। इस तरह से हम दोनों काम को एक साथ कर सकते हैं।
मैंने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर लिया है और साइड में जो है ना हमारे Mushroom भी भुन रहे हैं। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दीजिए। उसके बाद बस दो चम्मच आप इसमें ऑयल डाल दीजिए, साथ ही एक टीस्पून जीरा डाल दीजिए और एक सूखी हुई लाल मिर्च को तोड़ के डाल दीजिए ताकि टेस्ट जो है ना बहुत ही अच्छा सा आए। साथ ही थोड़ा सा हींग भी डाल दीजिए फ्लेवर के लिए और डाइजेशन के लिए। अब जो हमने टमाटर प्याज का पेस्ट बना के रखा था ना, उसे आप इसमें डाल दीजिए। और साइड में जो तेल दिख रहा है ना, इसमें आप डालिए हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक चौथाई टीस्पून आप इसमें हल्दी पाउडर डाल दीजिए। उसके बाद प्याज को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है। इन सभी मसालों को आप तब तक भूनिए जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। और यहाँ पे फ्लेम को आप लो ही रखिए ताकि मसाले जले नहीं, क्योंकि हमने बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल किया था। तब तक हम साइड में चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से जो है ना ये भून रहे हैं और खुशबू तो आप पूछिए मत, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही थी। तो इसे हम एक बार बहुत अच्छे से स्टर कर देते हैं और चलते हैं प्याज टमाटर की ओर। ये देखिए प्याज टमाटर भी बहुत ही अच्छे से भून रहे हैं, लेकिन अभी भी ये पूरी तरह से भुने नहीं हैं, तो थोड़ी देर और इसे हम पकने देते हैं। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से जो है ना ये पक चुके हैं, यानी कि ड्राई हो चुके हैं और ऑयल जो है ना बहुत ज़्यादा सेपरेट नहीं हुआ है क्योंकि हमने बहुत ही कम ऑयल का इस्तेमाल किया था। बस हमें दो से तीन मिनट जितना और इसे पकने देना है, तब तक हम चलते हैं प्याज टमाटर की ओर। तो इसे आप लो फ्लेम पे पकने दीजिए, बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर दीजिए और उसके बाद जो है ना प्याज टमाटर को एक बार और हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए प्याज टमाटर भी बहुत अच्छे से जो है ना भुन चुके हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट नहीं हुआ है क्योंकि हमने बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल किया था। अब एक टीस्पून भर के आप इसमें कसूरी मेथी डाल दीजिए, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। तो इसे आप ज़रूर से डालिएगा। अब इसे आप तीस सेकेंड जितना पका लीजिए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने Mushroom को साइड में पका के रखा है ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। ये देख सकते हैं ये बहुत ही ड्राई हो चुके हैं और थोड़े-थोड़े जो है ना ऑयल भी सेपरेट हो चुके हैं। देख सकते हैं पैन में जो है ना बहुत अच्छे से ये चिपक गया है, यानी कि बहुत अच्छे से ये भून चुके हैं, बिल्कुल भी ये जले नहीं है। इसी तरीके से आपको इसे भून के तैयार करना है, बहुत अच्छे से ड्राई हो जाना चाहिए। अब सारे मसाले को निकाल के आप इस कढ़ाई में डाल दीजिए। इसके बाद हमें क्या करना है, और भी इसे पकाना है। चार से पाँच मिनट जितना जो है ना आपको लो फ्लेम पे इसे पका लेना है। बाकी के मसाले भी बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। जो प्याज टमाटर वाला मसाला था उसे भी बहुत अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद पाँच से छः मिनट जितना आप इसे लो फ्लेम पे पका लीजिए और बीच-बीच में आप इसे ज़रूर से चेक करते रहिएगा ताकि ये जले नहीं। और फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखना है। करीब करीब पाँच से छः मिनट हो चुके थे, चलिए चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं कितना बढ़िया सा मसाला दिख रहा है और खुशबू तो आप पूछिए ही मत, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही थी। तो एक बार इसी तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बनाने में बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है। ये देख सकते हैं मसाले बहुत अच्छे से जो है ना भुन चुके हैं।
अब इसमें बारी आती है पानी डालने की। तो जिस पैन में हमने Mushroom को पकाया था उसी पैन में जो है ना पानी डाल के आप इसमें डाल सकते हैं, ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। तो एक बार इसी तरीके से आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो यहाँ पे जो है ना आपको पानी अपने हिसाब से डालना है। अगर आपको ग्रेवी एकदम रेस्टोरेंट जैसा चाहिए तो कम ही पानी डालिएगा, यानी कि एक से डेढ़ कप जितना। मैंने यहाँ पे दो कप जितना पानी डाला है। अब स्वाद के अनुसार जो है ना यहीं पे नमक डाल दीजिए, क्योंकि अभी तक हमने नमक नहीं डाला था। नमक डालने के बाद बस इसे हमें पकाना है। अब कुछ भी नहीं डालना है इसमें। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, एक बार में आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही कम समय लगता है इस रेसिपी को बनाने में। ये देख सकते हैं एकदम कलर वगैरह एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही आया है और ग्रेवी में जो है ना बहुत ही अच्छी सी थिकनेस है। अब पाँच से छः मिनट जितना आप इसे लो फ्लेम पे पका लीजिए या तब तक पकाइए जब तक कि Mushroom पक ना जाए। पाँच से छः मिनट हो चुके थे, चलिए चेक कर लेते हैं। अब बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर लीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया सा थिकनेस आया है ग्रेवी में। अगर आपको और भी थिक चाहिए तो और भी आप दो तीन मिनट तक इसे पका सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है फ्रेंड्स, और खुशबू तो आप पूछिए मत, दूर दूर तक जो है ना इसकी खुशबू फैल जाएगी जब आप इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएँगे तो। अगर आप मेरी तरह वेजिटेरियन हैं तो आपको Mushroom अपने डाइट में ज़रूर से शामिल करने चाहिए, क्योंकि Mushroom में जो है ना बहुत सारे गुण पाए जाते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ जो अदरक हमने पहले रखा था ना, उसे मैंने लंबे टुकड़ों में कट कर लिया था, उसे मैंने यहाँ पे डाल दिया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, बस एक मिनट जितना और इसे पका लेना है। अगर आपको इतनी ग्रेवी चाहिए तो यहीं पे गैस को आप बंद कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी और ग्रेवी अगर आपको थिक बनानी हो तो एक मिनट जितना और इसे आप पका लीजिए। वैसे भी जो है ना ठंडा होने के बाद ग्रेवी जो है ना बहुत ही थिक हो जाएगी। तो एकदम रेस्टोरेंट जैसा अगर आपको रेसिपी बनाना हो तो इस वीडियो को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और टेस्ट तो आप पूछिए ही मत, एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही टेस्ट आया था। बस एक मिनट जितना आप इसे पकने दीजिए, ढक्कन लगा के लो फ्लेम पे ही पकाना है। उसके बाद ही इसे हम चेक कर लेंगे। एक मिनट हो चुके थे, चलिए चेक कर लेते हैं। एक मिनट के बाद जब आप ढक्कन खोलेंगे ना तो आपको यकीन नहीं होगा कि ये रेसिपी आपने बनाई है। बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। बहुत ही कम मसालों के साथ जो है ना ये रेसिपी बन के तैयार होती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसके साथ आप रोटी, नान, पराठा या सिंपली चावल भी खा सकते हैं। चावल के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। थोड़ा सा और इसमें धनिया का पत्ता डाल दीजिए। उसके बाद जो है ना इसे आप थोड़ी देर ढक के रख दीजिए। थोड़ी देर के बाद इसे हम सर्व करेंगे। बस पाँच से सात मिनट जितना मैंने इसे छोड़ दिया था। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया सा थिकनेस आ चुका है। जैसे जैसे ठंडा होगा ना वैसे वैसे ये थिक होते जाएगा। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट सा जो है ना Mushroom do pyaza बनके तैयार हो चुका है और कलर तो आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आया है। और टेस्ट तो आप जब तक इस रेसिपी को बनाएंगे नहीं तब तक आपको यकीन नहीं होगा। तो जल्दी से जाके रेसिपी को ट्राई कीजिए। ये देख सकते हैं कलर वगैरह कितना बढ़िया सा आया है और बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बन के तैयार हुई थी फ्रेंड्स। तो ये लीजिए, मैंने इसे सर्व कर लिया है एकदम restaurant style में। तो लग रहा है ना एकदम restaurant जैसा Mushroom Do Pyaza। तो ज़रूर से एक बार रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बनाने के बाद अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये बिल्कुल भी फ्री है तो डरने की कोई बात नहीं है। मैं हमेशा इस Mushroom Do Pyaza के साथ राइस ही सर्व करती हूँ। तो आज भी मैंने राइस बना लिया था, चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। जैसे ही मैंने अपनी बेटी के सामने इस प्लेट को सर्व किया था ना, उसके मुंह से निकला था, restaurant से मंगाया है क्या। तो ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिए। अगर आपको यकीन ना हो तो जल्दी से इसी तरीके से इस रेसिपी को एक बार बना के देखिए। बहुत ही हेल्दी वर्जन है, देख सकते हैं बिल्कुल भी restaurant जैसा जो है ना ऊपर तक ऑयल तैर नहीं रहा है, यानी कि फ्लोट नहीं कर रहा है। अगर आप restaurant से मंगाते हैं तो ऊपर तक जो है ना ऑयल तैरता हुआ होता है। स्वाद वही, कलर वही, लेकिन बहुत ही हेल्दी तरीके से। तो एक बार इसी तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख के बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देख सकते हैं कितना बढ़िया सा प्लेट बन के तैयार हो चुका है, बहुत ही इजीली, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है इस रेसिपी को बनाने में। तो ज़रूर से एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। साथ ही थोड़ा सा मैंने लच्छे वाले प्याज भी सर्व कर दिए थे ताकि एकदम restaurant जैसा ही फील आए। बनाने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।